दोस्तों अब जो भी व्यक्ति यूपीआई से पेमेंट करने वाला है उसको दोस्तों चार्ज देना पड़ेगा। अब वो चार्ज कैसे देना पड़ेगा, कितने रुपए आप यूपीआई पेमेंट करेंगे तब देना पड़ेगा, वो मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ। इसलिए वीडियो को एंड तक देखिएगा, तभी आपको कुछ पता चलेगा कि आपको कितने रुपए ट्रांसफ़र करने हैं, तब आपका UPI transection charge लगेगा। अब दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक करके कमेंट बॉक्स में यूपीआई लिख दीजिएगा, या फिर गवर्नमेंट के इस डिसीजन को आप कितनी रेटिंग देते हैं वो आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसी वीडियो लाता रहता हूँ। अब बता देता हूँ दोस्तों, यूपीआई से पेमेंट करने वाले जितने भी लोग हैं उन सबको झटका लगने वाला है। हाँ दोस्तों, 1 अप्रैल से UPI Transection महंगा होने वाला है दोस्तों, आप ध्यान रखिएगा। National payments corporation of India यानी कि एनपीसीआई ने यूपीआई से मर्चेंट, जो भी मर्चेंट ट्रांजैक्शन होते हैं तो मर्चेंट ट्रांजैक्शन पर प्रीपेड पेमेंट प्रीपेड इंस्ट्रूमेंट यानी पीपीआई फीस लागू करने का फैसला किया है। अब आप जानते होंगे मर्चेंट ट्रांजैक्शन पर प्रीपेड पेमेंट प्रीपेड इंस्ट्रूमेंट, तो इस पर दोस्तों फीस लागू करने का फैसला लिया है यहाँ पे यूपीआई से मर्चेंट ट्रांजैक्शन पर। अब अगर कोई व्यक्ति प्रीपेड पेमेंट प्रीपेड इंस्ट्रूमेंट जैसे मोबाइल वॉलेट के ज़रिए दो हज़ार रुपये से ज़्यादा का ट्रांसफ़र करता है तो उसे इंटरचेंज फीस देनी होगी। यानी पीपीआई के अंतर्गत कार्ड और वॉलेट आता है, यानी कार्ड और वॉलेट यूज करने वाले व्यक्ति यदि दो हज़ार रुपये से ज़्यादा का ट्रांजैक्शन करते हैं, ज़्यादा ट्रांसफ़र करते हैं, तो दोस्तों उनको यहाँ पे आप देखेंगे चार्ज देना होगा, इंटरचेंज फीस देनी होगी दोस्तों। तो आप दो हज़ार रुपये से कम का यदि आप ट्रांजैक्शन करते हैं तो दोस्तों आपको कोई भी चार्ज नहीं देना होगा। तो इस वजह से अब आप किसी को भी दो हज़ार रुपये से ज़्यादा यहाँ पे ट्रांजैक्शन करेंगे, किसी को सेंड करेंगे एक बार में, तो दोस्तों आप को यहाँ पे फीस नहीं देनी होगी। लेकिन यदि आप दो हज़ार रुपये से कम का यहाँ पे ट्रांजैक्शन करते हैं तो फीस नहीं देनी होगी। दो हज़ार रुपये से ज़्यादा का ट्रांजैक्शन करते हैं, किसी व्यक्ति को दो हज़ार रुपये से ज़्यादा सेंड करते हैं तो आपको वहाँ पे फीस देनी होगी, यहाँ पे इंटरचेंज फीस आपको देनी पड़ेगी। तो दोस्तों ये गवर्नमेंट ने डिसीजन लिया है और ये 1 अप्रैल से लागू होने वाला है, यानी कि 1 अप्रैल से ये अप्लाई होने वाला है, एग्जीक्यूट होने वाला है। तो आप ये चीज़ ध्यान में रखिएगा और आप अपने हिसाब से अपने तरीके से यहाँ पे UPI Transection कीजिएगा। हाँ दोस्तों, पीपीआई के अंतर्गत आपको बता देता हूँ कार्ड और वॉलेट आते हैं, और पीपीआई की आपको फुल फॉर्म पता है, यहाँ पे मैंने बता दिया प्रीपेड पेमेंट प्रीपेड इंस्ट्रूमेंट। तो ये चीज़ ध्यान में रखिएगा दोस्तों। अब आप अपने तरीके से यहाँ पे किसी को भी ट्रांजैक्शन कर सकते हैं।